आज मैं आप लोगों को बैंक के जो कुछ नियू चार्जर्ज लागो होने जा रहा है उसके बारे में बताऊंगा फ्रेंड्स बैंक के जो चार्जर्जर्ज लागो होने जा रहा है वो CC, SBC, UD account पर जो हम लोग cash deposit करते है, cash withdrawal करते है, passbook application करते है उस पर charges देने होंगे हम लोग को bank को, वो 20 जून 2018 से लागो होने जा रहा है हम पर जो charges लागो होंगे वो एक GST के सिवाय होगा और एक GST के साथ होगा पर ये charges बैंके स्टाप, एक स्टाप, डाइमोंड और प्लेटिनियम कस्टमर जो है बैंके उस पर उन लोग कर लागो नहीं होंगे ये charges पहले हम बैंके cash withdrawal के जो charges है जो लागो होने जा रहा है उसके उपर discuss करेंगे हम self check और नॉर्माली 50,000 रुपे ही withdrawal कर सकते हैं free में अगर उससे जादा हुआ तो हमारे account से 10 रुपे auto debit हो जाएगा मतलब 10 रुपे काट लिया जाएगा और इसके सिवा अगर कोई third party चेक और cash जो भी हो उड्रल करता है 10,000 के 10,000 और तो कुछ नहीं charges होगा अगर 10,000 के उपर हुआ तो मतलब हमारे account से 10 रुपे प्रत्री transaction काट लिया जाएगा यह तो होगा cash withdrawal के बारे में जो charges है वो बताया गया अभी बताते है जो cash deposit है उसमें जो charges है उसके बारे में cash deposit maximum 2,000 रुपी CD, CC और OD account में जमा किया जा सकते है और any amount in SB account में जमा कर सकते हम लोग free में जो charges है उसमें जो charges लगेंगे वो charges है SB account में मतलब savings account में 50,000 पार डे हम लोग transaction करते हैं मतलब 25,000 पार डे फ्री में और इससे उपरांत 25,000 के उपरांत जो हुआ तो 2.50,000 और पार्टली 50 रुपे काट लिया जाएगा same as savings account और इसके बाद passbook आपडेटिशन पर भी charges लगेंगे अब जो 10 रुपे करके पार transaction मतलब जो पार हम लोग अपडेट करते हैं passbook उस पर 10 रुपे करके लगेगा यह हमारे account से auto debit हो जाएगा मतलब हमारे account से automatically काट जाएगा अब balance statement देखने से भी हम लोग को पैसा देना परेगा bank को 25 रुपे करके प्रतिस statement वो हमारे account से automatically काट लिया जाएगा checkbook request मतलब हमारा checkbook खतम हो गया और उसके new checkbook के लिए हम लोग apply करते हैं उसके लिए हम लोग के account से 25 रुपे automatically काट लिया जाएगा वो checkbook के लिए signature verification and photo attestation हम लोग के signature verification and photo attestation के लिए 50 रुपे करके अभी charge देना है परेंगे जो पहले free था वो भी हमारे account से free automatically काट लिया जाएगा issue of ddpu and ecs वो उस पर भी अब charges लगेंगे 25 रुपे करके वो भी हमारे account से काट लिया जाएगा automatically check deposit पर भी हम लोग को charge देना परेगा पहले वो free था अभी हम लोग को प्रति check deposit पर 10 रुपे करके देना परेगा और अलग से जो clearing charges है वो भी लागू होंगे इस पर front transfer जैसे के neft rtgs etc उस पर प्रति transaction मदब जो amount जो है वो 25 रुपे request for amount up to 2 लग अगर 2 लाग रुपे के नीचे और 2 लाग रुपे हुआ तो 25 रुपे कटेगा और अगर इससे जादा हुआ तो 50 रुपे करके हम लोग के account से auto debit हो जाएगा interest certificate अगर हम लोग interest certificate लेते हैं bank से वो हम लोग को 50 रुपे चार्ज करेगा आपसे पहले वो free था communication address और mobile number changes के लिए भी आपको charges देने परेंगे 25 रुपी करके प्रती request पर अगर KYC updatation के लिए भी आप जा रहे हैं उस पर भी आप charges लाग गेंगे मतलब 25 रुपी उस पर भी charge लागेगा KYC updatation के लिए भी duplicate passbook और FRD receipt के लिए भी आपको 50 रुपे करके देने परेंगे अब request for internet mobile banking instra pin star token passbook unblocking के लिए भी आपको charges देने परेंगे internet और mobile banking के लिए आपको 25 रुपे करके देने परेंगे और pin instra pin और other request के लिए आपको 10 रुपे करके देने परेंगे प्रती request पर request for debit card, अब debit card के लिए issue और debit card के लिए आगर request करते हैं, उस पर भी आपको 25 रुपे करके देने परेंगे वो आपके account से auto debit हो जाएगा अभी जो charges नहीं है, वो दो है stop payment, instruction उस पर कोई charges नहीं लगाया गया है, और standing instruction पर भी कोई charges अभी लगाया नहीं गया है